Hello friends, welcome to Shashi blogs. Friends, Delhi police driver test series के वीडियो सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, ये वीडियो केवल Delhi Police Driver के लिए ही नहीं, बल्कि जो भी जो Police Driver हो गया या कोई भी ऐसे डिपार्टमेंट जिसमें ड्राइवर की वैकेंसी आ रही है उसके लिए, जैसे बिहार Police Driver हो गया और उत्तराखंड Police Driver हो गया, तो ये सब के लिए ये टेस्ट सीरीज इम्पोर्टेंट है। और ये कहाँ से हम लोग टेस्ट सीरीज, कौन सा क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन है रोड सेंस, वाहन रख रखाव एवं सड़क सुरक्षा, ट्रैफिक नियम, वाहन व पर्यावरण पॉल्यूशन। तो ये समझ लीजिए दिल्ली पुलिस में जो नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, तो 50 नंबर के ये पूछे जाएंगे इतना चीज़ से, ओके। और 50 क्वेश्चन 50 नंबर के रहेंगे, ओके। तो इसका हम लोग टेस्ट सीरीज देख रहे हैं, जिसमें हम लोग क्या देखेंगे, तो ये है ए, प्रैक्टिस करेंगे 25 क्वेश्चन, कितने मिनट में, 20 मिनट में, ओके। तो और ये अपना कॉन्सेप्ट क्या चल रहा है, तो T P P, T P P is equal to S, मतलब नहीं समझे तो मतलब ये है कि पहले तो हम इसका थ्योरी पढ़ाते हैं, उसके बाद उसको प्रैक्टिकल व्यू में वीडियो के माध्यम से दिखाते हैं। मान लीजिए इंजन क्या है, तो आप लोग बोल दीजिएगा इंजन ये मतलब इंजन क्या है जो हीट एनर्जी को कन्वर्ट मैकेनिकल एनर्जी में करता है, लेकिन कैसे करता है तो उसको हम लोग कहाँ देखते हैं, वीडियो के माध्यम से प्रैक्टिकल व्यू में। ये क्यों देखना है, क्योंकि ये देख लीजिएगा ना, रट रटा रटा या अगर कोई पढ़ाई कीजिएगा तो क्या होगा, दिमाग में आएगा और उड़ जाएगा। लेकिन प्रैक्टिकल व्यू में अगर वीडियो के माध्यम से हम लोग देख लेते हैं तो वो क्या होता है, कभी भी उसे नहीं भूल पाएंगे और एग्जाम एकदम फोड़ के आते हैं। उसके बाद ये दोनों थ्योरी और प्रैक्टिकल तो हो गया, उसके बाद क्या होता है, अपना प्रैक्टिस होता है, जो ये क्लास है जिसको हम लोग टेस्ट सीरीज बोलते हैं। तो इसमें हम लोग क्वेश्चन देखते हैं जो कैसे जो ये एग्जाम में पूछा जाएगा। उसी तरह बिहार Police Driver में क्या होता था कि इंटरव्यू में इसी तरह के क्वेश्चन डाल दिए जाते थे, इंटरव्यू में क्वेश्चन डाले जाते थे ऑब्जेक्टिव टाइप के। और इस तो Delhi Police Driver का जो वैकेंसी है उसमें तो रिटन एग्जाम में भी आएगा, तो वही हम लोग इसी का तैयारी कर रहे हैं, तो देखते हैं। और इसके बाद एक और चीज़ नहीं, T P P is equal to S, यानी कि अगर ये तीनों हमारे साथ रह के फॉलो कर लीजिएगा ना तो सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। यानी कि थ्योरी, प्रैक्टिकल और प्रैक्टिस कर लीजिएगा ना तो सिलेक्शन हो ही जाएगा, ओके। तो इसलिए कहाँ यही शशि ब्लॉग्स यूट्यूब चैनल है, उस पर आप लोगों को बने रहना है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ओके। चलिए सबसे जो पहला क्वेश्चन है 51, 51 में क्या बोला है, पैदल यात्री सड़क पार कर सकते हैं। मतलब क्या बोला है, पैदल यात्री सड़क पार क्या कर सकते हैं। ऑप्शन देख के समझ में आएगा। ऑप्शन ए क्या बोलना है, कहीं भी नहीं, क्यों नहीं, कहीं भी कर सकते हैं। जेब्रा क्रॉसिंग पे, उसके बाद सी क्या बोला है, कहीं भी, और उसके बाद है सिग्नल के आसपास, तो इसका, इसका आंसर हो जाएगा बी। बी क्यों होगा, देखिए कहीं भी, कहीं भी नहीं, क्या पैदल यात्री सड़क पार नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं, कहाँ पे, जेब्रा क्रॉसिंग पे, यानी बी फॉर बॉम्बे पे। कहीं भी कर सकते हैं रोड पे, क्या नहीं, कहीं नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहां पे एक्सीडेंट होने की चांस बढ़ जा, बढ़ जाती है। ओके, और डी क्या बोला है, सिग्नल के आसपास, सिग्नल के आसपास इधर उधर से क्या, उसके लिए एक जगह बनाया जाता है जिसको क्या बोलते हैं, जेब्रा क्रॉसिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जेब्रा क्रॉसिंग, इसलिए इसका आंसर बी फॉर बॉम्बे हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, किस सर्किट में थ्रो-, थ्रोटल वाल्व पूरा या लगभग बंद रहता है। तो देखिए हम थ्योरी और प्रैक्टिकल बताए हैं, उसमें बताए हैं जो थ्रोटल वाल्व का काम कैसे कर, करता है, तो ये सब आप आंसर दीजिएगा। ऑप्शन ए क्या, लगभग या पूरा बंद, यानी कि जो फ्यूल वगैरह है वो नहीं आ पाएगा, तो किस में रहता है, आइडियल सर्किट में क्या, नहीं आइडियल में, फ्लोट सर्किट में क्या, देखते हैं क्या होगा आंसर। सी क्या बोला है, देखिए सी बोला है एक्सीलेटर पंप सर्किट में क्या, डी क्या बोला है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाए, देखिए एक्सीलेटर रहता है उस टाइम तो एयर और फ्यूल का, अगर मान लीजिए कि कार्बोरेटर है, कार्बोरेटर में ही अगर एक्सीलेटर के टाइम में क्या होता है, एयर और फ्यूल का मिक्सर जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा है तो सी तो नहीं होगा और ये सी भी नहीं होगा और डी भी नहीं होगा। उसके बाद ए और बी में देखते हैं, आइडियल सर्किट ये भी नहीं होगा क्योंकि आइडियल कोई मतलब है ही नहीं, आइडियल नाम का कोई चीज ही नहीं है। ओके, मतलब आइडियल मान लीजिए आइडियल इंजन है, उस पर वर्क कीजिएगा तो इंजन चलेगा नहीं ना चलेगा, इसलिए जो ए, इसका आंसर 52 का क्या हो जाएगा, बी फॉर बॉम्बे, यानी कि फल, फल, फ्लॉट सर्किट पे क्या होगा कि लगभग बंद, पार्शियल बंद रहता है। ओके, यानी कि फ्यूल मतलब नहीं जा पाता है, मान लो कार्बोरेटर का बात करें तो। ओके, तो देखते हैं फिर नेक्स्ट क्या है। 53, 53 क्या बोला है क्वेश्चन, गैस वेल्डिंग में डैश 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 गैसों का इस्तेमाल होता है। तो इसका आंसर ये समझ लीजिए डी फॉर दिल्ली हो जाएगा, ऑक्सीजन एवं एसिटिलीन, ये सब जानते हैं, इसलिए ऑक्सीजन एवं एसिटिलीन मिलके ही क्या गैस वेल्डिंग करता है। ओके, तो यही है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, ए, ये देखिए ट्रैफिक पुलिस के अनुसार वाहन चालक जिन्हें दाएं या बाएं ओर मुड़ना है तो संकेत देने का सर्वोत्तम तरीका कौन सा है। तो देखिए जब सीधा कहना चाह रहा है कि अगर ड्राइवर दायां या बायां मुड़ना चाह रहा है तो संकेत किस प्रकार देगा, तो इस पे थ्योरी क्लास हो चुका है। जो यूनिट फाइव अपना बुक का जो यूनिट फाइव था उस पर चार वीडियो लाए थे, वो नहीं देखे हैं तो उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट में सारा प्लेलिस्ट बना हुआ है, यानी कि वही टीपीपी कॉन्सेप्ट पे, यानी थ्योरी का एक अलग ए, वो है क्या है प्लेलिस्ट है, प्रैक्टिकल का एक अलग प्लेलिस्ट है और प्रैक्टिस सेट, सेट जो ये चल रहा है इसका एक अलग प्लेलिस्ट है, इक्वल टू एस यानी सिलेक्शन होगा ही। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो इसका क्या हो जाएगा, पहले ऑप्शन देखते हैं।
ऑप्शन क्या बोला? दिशा संकेतक। बी क्या बोला? हस्त संकेतक। और डी क्या बोला, सी क्या बोला है? डी पर, और डी क्या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए फॉर आगरा हो जाएगा। आप ये भी बोलिएगा सर हस्त, हस्त संकेतक भी होगा ना, तो हाँ अगर सी में ए और बी हो जाता तब लिख सकते थे, लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है इंडिकेटर से ना दाएँ बाएँ मुड़ना रहता है, तो क्या हम लोग इंडिकेटर से इंडिकेट करते हैं ना, जब हमें दाएँ जाना है कि बाएँ जाना है। अगर इंडिकेटर खराब रहता है उसके बाद इसका इस्तेमाल, हाथ का इस्तेमाल करते हैं, जहाँ हमें दायां जाना है या बायां जाना है। ओके, लेकिन जो मेन आंसर है ये आगरा हो जाएगा, ए फॉर यानी कि दिशा संकेतक। ओके, 56 का देखते हैं, किस गति में चलती हुई गाड़ी को तीसरे गियर में डालना चाहिए? ये सब जानता है किस गति में, तो इसका आंसर क्या होगा, क्या होगा? सी फॉर चेन्नई, यानी कि 25 से 30 किलोमीटर पर आवर की अगर स्पीड में गाड़ी है, 25 से 30 किलोमीटर पर घंटा के हिसाब, किलोमीटर पर आवर के हिसाब से अगर गाड़ी चल रहा है तो क्या तीसरे गियर में आप डाल सकते हैं। ओके, उसके बाद फिर स्पीड बढ़ेगा 40 से 50, तब आप क्या कीजिएगा, जो फोर्थ गियर में डाल सकते हैं। लेकिन 25 से 30, ऐसे तो लोग 35 मतलब 30 से 40 के बाद बोल देते हैं जब फोर्थ गियर में चला जाना चाहिए, लेकिन तीसरा गियर है वो कितना है, 25 से 30 है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ओहो, ये देखिए यातायात संकेत, इस पर भी एक अलग प्लेलिस्ट है, कहाँ मिलेगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप लोग देख सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि वहाँ जो भी नोटिफिकेशन होगा वो टाइम टाइम पे हम देते रहते हैं। चलिए नेक्स्ट, निम्न चिन्ह क्या दर्शाता है, तो क्या दर्शाता है, देखिए द और ब, जो अपना ट्रिक था इधर द लिख दीजिएगा, जब आंसर में भी स्क्रीन पे ऐसे इमेजिनेशन कर लीजिएगा, वहां पे याद आएगा। जब संकेत वाला क्वेश्चन आएगा ना तब कौन आएगा, शशि सर याद आएंगे। क्यों? क्योंकि ये ट्रिक जुगाड़ू ट्रिक है, द ब, यानी कि इधर जाएगा तो दाहिना और इधर जाएगा तो बायां। तो देखिए ये किधर गया है, तो किधर गया है, पहले ये सीधा गया, फिर ये बायां मुड़ा और फिर सीधा चला गया। ओहो हो, देखिए इधर ब है और इधर ड है, तो पहले देखिए ये सीधा गया ना, फिर बायां मुड़ गया और फिर सीधा चल गया। तो इसका ऑप्शन देखते हैं, सीधा रिवर्स बेंड, उसके बाद बी क्या बोला है, दायां रिवर्स बेंड, और सी क्या बोला है, सीधी चढ़ाई, और डी क्या बोला है, बायां रिवर्स बेंड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, समझ गए होंगे, आंसर क्या होगा 57 का, डी फॉर दिल्ली। यानी कि देखिए पहले सीधा गया फिर बायां मुड़ गया ना, फिर सीधा चल गया, और बायां कैसे जाने जाइए बायां मुड़ गया, यही ट्रिक है ब और ड। और ये देखिए बहुत ऐसा आदमी है जो ये ट्रिक चुरा लेंगे और अलग भी बताएंगे ये ट्रिक, लेकिन ये शशि ब्लॉग का शुरू से ही आप लोग जाके देख सकते हैं, मेरा ट्रिक है, इसलिए ये सीधा गया और ब की तरफ मुड़ा, इसलिए बायां रिवर्स बेंड कहला गया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से टाई रॉड किससे संबंधित रहता है? ओ हो हो, टाई रॉड, टाई रॉड, क्या टाई रॉड कहाँ से किससे संबंधित रहता है? तो इसका जो आंसर ऑप्शन हम नहीं बोलेंगे, ए फॉर आगरा, यानी कि स्टे, स्टेयरिंग से टाई रॉड संबंध रखता है। ओके, ये सब जानते हैं तो इसलिए नेक्स्ट देखते हैं। मोटर वाहन अधिनियम 1988, ये क्या है? तो मोटर वाहन अधिनियम पे पाँच वीडियो, जो पूरा अधिनियम का जो प्रमुख धाराएँ है, इसके पीछे की कहानी प्लेलिस्ट बना है, वो आप लोग जाके देख सकते हैं, क्योंकि उसके उस वीडियो देखने के बाद पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा मोटर वाहन अधिनियम से। तो इसमें क्या क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, द्वितीय मोटर वाहन अधिनियम 1988 के द्वितीय अनुसूची में किसका उल्लेख है? तो ऑप्शन देखते हैं, मुआवजे का, बी क्या बोला है गाड़ी रजिस्ट्रेशन का, सी क्या बोला है यातायात सिंबल का, और डी क्या बोला है चालक का। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए फॉर आगरा, यानी कि मुआवजे का। किसका? मुआवजे का। ओहो हो, देखिए फिर से संकेत, हाँ संकेत वाला, निम्न चिन्ह क्या दर्शाता है? तो ये चिन्ह देख के ही समझ जाइएगा। देखिए ऊपर चढ़ाई है, इस पे एक चोमू ड्राइवर क्या कर रहा है, चढ़ा रहा है गाड़ी। तो फिर क्या है, मतलब ऊपर चढ़ाई है, पहले ऑप्शन तो देख ले क्या है। तो ए में क्या बोल रहा है, आगे संकीर्ण सड़क है, तो ये तो नहीं होगा। बी क्या बोला है, सीधी ढलान, क्या ढलान है क्या? नहीं, चढ़ मतलब गाड़ी तो ऊपर चढ़ रहा है ना, तो ये भी नहीं होगा। उसके बाद सी क्या है, तीव्र चढ़ाई, हाँ चढ़ाई तो है, आगे सड़क चौड़ी, ये भी नहीं होगा, यानी सी फॉर चेन्नई, यानी कि तीव्र चढ़ाई है। क्या होगा, सिक्सटी का सी फॉर चेन्नई तीव्र चढ़ाई है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। वाल्व मिश्रण में चौक नियंत्रित करता है। ओहो, क्या चौक, क्या बल्ब मिश्रण में चौक क्या नियंत्रित करता है? तो सबसे पहले देखिए ए फॉर ए में क्या बोल रहा है, सिक्सटी वन का हवा, बी में पेट्रोल, सी में डीजल, और ये उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए फॉर आगरा, यानी कि बल्ब मिश्रण में चौक किसका नियंत्रण करता है, तो वो हवा का नियंत्रण कर, नियंत्रण, नियंत्रण। देखिए जब डीजल इंजन रहता है ना, उसमें इनलेट वाल्व के थ्रू केवल एयर जाता है, तो यहाँ पे हवा को एयर फिल्टर लगा रहता है, उसके होते हुए एयर जाता है। लेकिन वही अगर पेट्रोल इंजन रहता है तो यहाँ कार्बोरेटर लगा रहता है और वो उसके का एयर और फ्यूल मिक्स करके भेजता है। लेकिन वाल्व मिश्रण में चौक जो है वो हवा को नियंत्रित करता है, किसका? हवा का। उसके बाद देखिए डिफरेंशियल निर्माण के आधार पर कितने तरह के होते हैं? ऑप्शन ए क्या बोला है एक, बी क्या बोला है दो, सी क्या बोला है तीन और डी क्या बोला है चार। तो देखिए इसका आंसर कंफ्यूजन वाला है, क्योंकि कहीं कहीं पे इसका आंसर तीन भी होगा और कहीं चार भी होगा। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि देखिए जो डिफरेंशियल है वो पहले तीन तरह के आते थे, लेकिन अब क्या है जो चार तरह के आने लगे, तो इसलिए डिपेंड करता है कि बोर्ड कौन सा क्वेश्चन मतलब आंसर दिया है। ओके, ऐसे तो पहले पुराना जमाना का जो क्वेश्चन वगैरह उसमें तीन तरह ही, कहीं कहीं आंसर सी भी रहेगा, लेकिन जो नया मॉडर्न बुक है वहाँ चार भी रहता है। तो इसमें बोर्ड के ऊपर कौन, जैसे ओपन डिफरेंशियल हो गया, हो गया स्लिप लिमिटेड डिफरेंशियल हो गया, उसके बाद टॉर्क वेक्टर कुछ करके डिफरेंशियल आ रहा है, और एक और है क्लोज डिफरेंशियल। तो इस तरह के मतलब ऐसे ही मतलब डिफरेंशियल चार है। तो देखेंगे जब डिफरेंशियल पढ़ेंगे ना तो उसमें हम पूरा देखेंगे डिफरेंशियल और टाइप्स ऑफ डिफरेंशियल क्या है वो सब देखेंगे, उसका कार्य क्या है, क्या एडवांटेज क्या डिसएडवांटेज है, ए टू जेड देखेंगे। इसके लिए टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से संकीर्ण सड़क बताए। तो देखिए संकीर्ण यानी कि संकीर्ण सड़क बताना है, तो सबसे पहले क्या करना है आपको, फिगर देखना है। फिगर संकीर्ण मतलब कहने का मतलब चौड़ा होके गया और वो थोड़ा पतला हो गया, यानी कि ऐसे गया, एक मिनट एक मिनट, ऐसे गया, ऐसे गया और ऐसे हो गया। देखिए ऐसे गया और ऐसे हो गया, यानी थोड़ा पतला। तो कहाँ यहाँ दिखाई देता है ना, मतलब कि जो ऊपर यहाँ पे चौड़ाई ज़्यादा है लेकिन आगे चल के वो संकीर्ण हो गया, यानी कि सकरा रास्ता हो गया जिसे बोलते हैं लोग। ओके, तो इसका ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, व्हील अलाइनमेंट में डैश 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 होते हैं। तो क्या क्या होते हैं देखिए, व्हील अलाइनमेंट में ए क्या बोल रहा है, कास्टल एंगल, ये भी होता है। ओके, व्हील जब अलाइनमेंट किया जाता है तो इसमें का, ए, में क्या क्या होते हैं, तो कास्टल एंगल भी होते हैं। और उसके बाद बी में किंग पिन इंक्लिनेशन, यानी कि किंग किंग पिन इंक्लिनेशन तथा टो इन, ये भी रहते हैं, यानी ए और बी दोनों। आंसर सी फॉर चेन्नई हो जाएगा, ए और बी दोनों। जो व्हील अलाइन अलाइनमेंट होता है तो ये दोनों रहता है। ओके, उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या है। गाड़ी को सुविधापूर्वक चलाने के लिए डैश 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 गियर में रखना चाहिए। इसका देखिए क्या होगा, तो इसका पहले ऑप्शन देखते हैं, एक नंबर गियर में। तो एक नंबर गियर में जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो हमें टॉर्क ज़्यादा चाहिए, गाड़ी को चलाना रहता है, तो वहाँ पे हम लोग एक नंबर गियर में निकालते हैं। बी क्या बोला है टॉप गियर में, सी क्या बोला है न्यूट्रल गियर में, और डी क्या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर डी नहीं होगा, ए भी नहीं होगा, क्योंकि सर्वाद सुविधापूर्वक कब चला चलाता है लोग, सुविधापूर्वक जब टॉप गियर में रहता है ना तब गाड़ी एकदम जो अपना वो रंग दिखाता है वो टॉप गियर में दिखाता है। ओके, तो इसका आंसर बी फॉर बॉम्बे हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, सिक्सटी सिक्स, निम्न चिन्ह क्या दर्शाता है। देखिए ये निम्न ये चिन्ह क्या दर्शाता है, तो ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए क्या बोला है, संकीर्ण पूर्ण, और उसके बाद बी क्या बोला है, आगे स, स, संकीर्ण सड़क है। उसके बाद सी क्या बोला है, फिसलन भरा रोड, और डी क्या बोला विभाजित सड़क है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा सिक्सटी सिक्स का, ए फॉर आगरा। यानी कि यहाँ पे क्या पुल का देखिए दोनों तरफ से ऐसे करके ऐसे, यानी कि पुल का संकेत दे रहा है। ओके, ने, नेक्स्ट देखते हैं, ऑडोमीटर का क्या कार्य है? तो ऑप्शन सबसे पहले देखते हैं। ऑप्शन ए क्या बोला है, गाड़ी की कुल तय की गई दूरी बताता बताता है। क्या? ऑडोमीटर। उसके बाद बी क्या बोलता है, गाड़ी की चाल बताता है। सी क्या बोला, इंजन की चाल बताता है। और डी क्या, इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पे स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, यहाँ पे जाएगा स्टूडेंट एग्जाम देने, वहाँ पे आएगा ए और बी में कंफ्यूजन रहता है। ये बोले ऑडोमीटर यानी कि स्पीड में, ये क्या मतलब स्पीड ही तो मेजर करता होगा, मीटर लगा है यानी कि स्पीड मेजर करने के लिए, नहीं, ऐसा नहीं होता है। उसमें बहुत सारे मीटर लगा रहता है, इसलिए ना कभी कभी लोग देखते देखते मीटर कुमार बन जाता है। अब तो बी एस सिक्स इंजन आ रहा है जिसमें बहुत सारे सेंसर लगा रहता है, तो उसमें लोग सेंसर देखते देखते सेंसर कुमार बन जाता है। इसलिए ऑडोमीटर का जो कार्य है वो गाड़ी की कुल तय की गई दूरी बताता है। क्यों बताता है? देखिए जब नया गाड़ी कोई लेता है या कभी भी, तो ये बोला जाता है कि आप इतना किलोमीटर चला लीजिएगा ना तो आप क्या गाड़ी सर्विसिंग के लिए आ जाइएगा। तो वो कैसे बताएगा जी आप इतना किलोमीटर, तो वो यही ऑडोमीटर लगा रहता है जो गाड़ी के कुल तय की गई दूरी बताता है। और तो फिर आप ये मन में एक क्वेश्चन आता होगा, सर ये बताइए कि जो स्पीड कौन बताता है, तो उसका नाम है स्पीडोमीटर, जो गाड़ी की चाल बताता है, जो कितना किलोमीटर पर आवर के, ए, कितना किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रहा है। ओके, तो इसका आंसर ए फॉर आगरा हो जाएगा। ऑडोमीटर के लिए क्या कुल दूरी तय की गई दूरी बताता है, तय की गई दूरी। उसके बाद 68 देखिए, सड़क सुरक्षा और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा मोटर संशोधन विधेयक 2019 के लिए कौन सा समूह गठित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए फॉर आगरा, राज्य के परिवहन मंत्रियों का समूह। क्या? परिवहन मंत्री, जी ओ एम जिसे बोलते हैं। ओके, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, मोटर यान अधिनियम 1988 के स्थान पर नया मोटर यान अधिनियम किस वर्ष लाया गया? देखिए ये क्वेश्चन फंसा देगा, आप ये सोच लीजिएगा कि नया यानी पुराना पूरा खत्म करके नया सिरा से नहीं, नया सिरा से नहीं, उसी में संशोधन किया गया। क्वेश्चन पूछने का मतलब है जो नवीनतम संशोधन है वो कब किया गया है, तो कब किया गया था, जो हल्ला था, जो क्या किया गया था, फाइन वगैरह बढ़ा दिया गया है, तो कब 2019 में किया गया है मोदी सरकार में। ओके, तो किचन और इसके लिए हम 5 बार अभी तक संशोधन हुआ है, कब कब, तो उसके लिए आप वीडियो जाके देखिए, हम इतना नहीं बताएंगे क्योंकि इसमें बहुत और सारे क्वेश्चन देखना है। ओके, तो वहाँ पे आप लोग मोटर यान अधिनियम 1988 उसका फर्स्ट वीडियो जाके देख सकते हैं। उसके नवीनतम संशोधन इतना समझ लीजिए 2019। निम्न चिन्ह क्या दर्शाता है, तो क्या देखिए यहाँ पे सड़क चौड़ी है, यानी कि आगे सड़क चौड़ी है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिए ऐसे ऐसे गया और ऐसे हो गया, यानी कि चौड़ाई ज्यादा हो गया ना, तो इसलिए आगे सड़क चौड़ी है। उसके बाद फिटिंग के अनुसार rear axle dash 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 होती है। तो क्या ए क्या बोला है? थ्री क्वार्टर फ्लोटिंग, और बी क्या बोला है? सेमी फ्लोटिंग, और सी क्या ए और बी, और डी क्या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर भी सी हो जाएगा, ये दोनों रहता है, ए और बी दोनों रहता है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, कितने डिग्री पर भारी वाहनों में लगे प्रोपेलर शाफ्ट के यूनिवर्सल ज्वाइंट शाफ्ट घुमाना चाहिए? तो कितने डिग्री पे? तो ये हम बताए भी है वीडियो में, कितने डिग्री पर, थ्योरी क्लास वाला में 30 डिग्री के अंश पे, कितने? 30 डिग्री के अंश पे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, वर्तमान में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राज्य मंत्री कौन है? तो ये सब जानता है, ये क्या नितिन गडकरी साहब। कौन है? नितिन गडकरी। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न चिन्ह क्या दर्शाता है? तो ये क्या दर्शाता है? देखिए काम है और ये बेलचा लेके यहाँ पे काम कुछ कर रहा है, ऐसे दिख रहा है, तो इसलिए आदमी कार्य पर है, डी हो जाएगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, गाड़ियों में फॉरवर्ड गियर की संख्या अधिक होने पर क्या होती है? ओहो, ये गियर से संबंधित है। गियर, देखिए गियर वाला एक क्वेश्चन ऐसा है कि पावर ट्रांसमिशन सिस्टम पे, यानी कि अंदर से हम वीडियो के माध्यम से बताए हैं कि जे एक नंबर गियर में गाड़ी कैसे चलता है, दो नंबर गियर में गाड़ी कैसे चलता है, एकदम वीडियो के माध्यम से अंदर जाके जे गियर कैसे मतलब चेंज किया जाता है, तो वो आप लोग पावर ट्रांसमिशन सिस्टम इंजन, जो इंजन वाला पार्ट्स प्ले लिस्ट है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप लोग जाके देख सकती हैं। पूरा gear power transmitter transmission system से गियर से आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन क्या है? गाड़ियों की चाल में कमी, बी क्या बोला है गाड़ियों के चाल में संतुलन, और सी क्या बोला है गाड़ियों की चाल में वृद्धि, और डी क्या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी फॉर चेन्नई, यानी कि गाड़ियों की चाल में वृद्धि। क्यों क्यों क्यों? फॉरवर्ड गियर की संख्या अधिक होने पर क्या होता है, जब गियर का आप लोग टॉप गियर पे ले जाते हैं तो क्या गाड़ी का चाल ही बढ़ता है ना। ये ना जे एकदम गाड़ी को मान लीजिए चार गियर है, चार नंबर गियर में आप नहीं ना गाड़ी को निकाल सकते हैं, उसको एक नंबर गियर से स्टार्ट कीजिएगा, उसके बाद स्पीड बढ़ाइएगा, उसके लिए भी स्पीड लिमिट है, स्पीड सेकेंड पे जाइएगा, सेकेंड के बाद थर्ड पे जाइएगा, तो ये सब देखा जाता है। ओके, तो ये सब हम एक पावर ट्रांसमिशन सिस्टम है उसमें बताए हैं, तो वहाँ जाके आप लोग देख सकते हैं। इसका आंसर 75 का सी हो जाएगा। चलिए आज का वीडियो जो टेस्ट सीरीज है ये 75 25 क्वेश्चन यहीं तक था, तो यहीं तक रहने देते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट टेस्ट सीरीज में। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, और ये भी कमेंट में बताइएगा कि मतलब क्वेश्चन और हार्ड लेवल का आना चाहिए या क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो सही है, तो ये लोग आप कमेंट में डाल सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि जो भी नोटिफिकेशन होगा वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।